दोस्तों गर आपका आधार कार्ड बना हुआ है तो आप सभी को अपने आधार कार्ड से अपने जो डोकुमेंट है वो अपडेट करना बेहदी जरूरी है अपसे पहले गॉर्मेंट ने एक नोटिफिकेशन जारी किया था जिसमें कि बताया गया था जिनके भी आधार कार्ड काफी पुराने हो चुके हैं उन लोगों को आधार कार्ड को आगे सुचार रूप से इस्तमाल करने के लिए अपने आधार कार्ड से उन्हें अपना जो डोकुमेंट है वो अपडेट करना होगा अब यहाँ पर यह जो वीडियो है आज मैं इसलिए बना रहा हूँ कि आधार कार्ड में डोकुमेंट अपडेट करनी की जो लास्ट डेट है वो बिलकुल ही करीब में आ चुकी है अभी तक आप फ्री में जो डोकुमेंट अपडेट कर पाते हो वो सर्विस आप आगे नहीं कर पाओगे तो किस तरीके से आप सभी को अपने आधार के अंदर डोकुमेंट फ्री में अपडेट करना है उसका पूरा का पूरा प्रोसेस में आपको लाइब दिखाने वाला हूँ तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले तो आप सभी को myadhar.uidi.gov.in पे आना है इस पोर्टल का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्टर में दे रखा है आप डारेक्टली इस वेप साइट पर आ सकती हो अब यहाँ पर आधार कार्ड में डोकुमेंट को अगर अपडेट करना है तो यहाँ पर आपको लॉग इन का जो ऑप्शन दिया गया है जिस प पासवर्ड आएगा जिसको यहाँ पर फिल करना है दिन आपको लॉग इन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है अब इतना जैसे मैंने किया है तो आप यहाँ पर देखोगे कि हमारे सामने आधार से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेस होती है ऑनलाइन जिनको हम एक्सेस कर सकते उनका जो डेश बोर्ड है वो हमारे सामने आ चुका है जहां पर आप देखोगे कि आधार कार्ड में डुकुमेंट अपडेट करने का जो आप्शन है वो पहला आप्शन यहाँ पर दिया गया है जिसकी जो लास्ट डेट है वो भी आप देखोगे कि 14.09.2023 जो की बिलकु आधार में कोई भी correction नहीं कर पाएंगे proof up identity proof up address में से कोई भी एक document हम या फिर दोनों document अगर अपडेट करना चाहते हैं वो हम free में ही कर पाएंगे तो बिलकुल हमें कोई correction नहीं करना है लेकिन अपने आधार को authentication हर जगे करने के लिए इसके लिए हमें next के option पे click करना है है सारी चीज़े आपकी ही है कोई भी correction नहीं है नीचे के तरफ आना है अब अब detail are correct इस option पर आपको tick कर देना है देन आपको यहाँ पर next के option पर click करना है तो अब आप देखोगे कि हमारे सामने document update करने का जो option है वो आ चुका है जहां पर आप देखोगे कि सबसे पहले तो proof up identity का जो option है वो आप सभी के सामने सो होता है जिसमें कि यहां पर आप अपने जो document है JPJ PNG या फिर PDF फार्मेंट पर upload कर सकते हो उसका जो size है maximum 2 MB होना चाहिए नहीं तो यह जो file है आप upload नहीं कर पाऊगे तो जैसे कि आप देखोगे कि हमने यहां पर selection करने के लिए option पर क्लिक किया है तो यहां पर कौन सा आप document देना चाहते हैं उसके कई सरे option आते हैं तो यहां पर पूरी की पूरी लिस्ट दी गई है आपके पास जो भी दे सकते हैं यहां पर mention किया गया है लेकिन यहां पर आपको ध्यान रखना है कि जो भी फाइल आप upload कर रहे हो वह फाइल पासवर्ड प्रोटेक्टेड नहीं होना चाहिए और यहां पर जब भी आप अगर scan कर रहे हो तो clear quality में वह scan file होना चाहिए तभी यहां पर accept किया जाएगा तो आप okay के option पे click करोगे यहां पर आप जहां पर अगर अपने phone से कर रहे हो तो उसकी gallery open हो जाएगी computer से कर रहे हो तो यहां पर selection box आ जाएगा जहां पर भी आपने file को सुरचित करके रखा है आपको select कर लेना है देन आपको open के option पे click करना है तो यहां पर आप देखोगे कि हमारा proof up identity जिसके अंदर हमने pan card को upload किया है वो successfully upload हो चुका है इसे के साथ में proof up address जो secondary option दिया गया है अगर आप चाहो तो address का जो document है वो भी साथी के साथ upload कर सकते हो तो यहां पर आप देखोगे कि क दे दिया है पहले से ही आप prepare कर सकते हो तो यहां पर आपको उसी तरीके से document को upload करना है continue to upload के option पे click करना है जहां पर भी जिस location में आपने रखा हुआ document select करना है open के option पे click करना है तो green color से कुछ इस तरीके से tick लग करके आ जाएगा यानि हमारा जो document है वो successfully यहां पर upload हो चु हम इस पर click करेंगे अब यहां पर हम सारी information को submit करना चाहते हैं okay के option पे click करेंगे अब जैसे हमने इतना किया है तो आप यहां पर देखोगे कि हम final last page पर आ चुके हैं जहां पहले यहां पर payment करने की जरुरत होती थी document को update करने के अभी आप देखोगे कि date बची हुई है अभ आप अपडेट कर पाऊगे लेकिन ऐसा मुझे लगता नहीं है समय रहते हैं आप अपडेट जरूर कर लो तो यहां पर आप आपको क्यों submit के option पे click करना है तो आप यहां पर देखोगे कि आपको कोई भी payment करने की जरुरत नहीं पड़ी है यहां पर हमारी जो application है वो successfully यहा यहां पर government की तरफ से यह जो हमारी application है इसको internally verify किया जाएगा जिस तरीके से हम correction की request देते हैं उसी तरीके से इस application को भी verify किया जाएगा यहां पर यह जो slip generate होकर कि आई है इसको अगर आप चाहो तो अपने पास में computer में download का जो option देगा इस पे click करके download करके सुरचित करके र request है दर्ज होने के बाद में अगर आपकी जो request है यहां पर approve हो जाती है उसके बाद में आप अपने आधार कार्ड को कहीं पर भी इस्तेमाल कर सकते हो किसी भी तरीके से authentication कर सकते हो कोई भी government benefit अगर आपको लेना है तो वो benefit आप प्राप्त कर सकते हो अब यहां पर यह जो process ह दस साल से पहले जिन लोगों का आधार कार्ड बना हुआ है उनके लिए तो बेहदीश जरूरी है क्योंकि उन्होंने अभी तक कोई भी document update नहीं किये है ना ही कोई correction कराया है तो अगर आपको दस साल से ज्यादा time नहीं हुआ है तब भी आप फ्री में document update कर सकते हो आपके प करता हूं आज का जब वीडियो है आप सभी को काफी पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तुसे लाइक जरूर करना चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को भी subscribe जरूर करना और हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई चैन